मैं हूं अन्नपूर्णा और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने वाली हूँ पाव भाजी डोसा। ये एक्चुअल में फ्यूजन है South Indian Dosa और मुम्बई पाव भाजी का। ये दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत बढ़िया है। ये डोसा भी बहुत टेस्टी और चटपटा है। तो आइए देखते हैं इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। यह है Dosa Batter, कुछ उबली हुई सब्जियाँ जैसे आलू, बंदा गोभी, मटर, पाव भाजी मसाला है, बटर है, नारियल चटनी है, टमाटो सॉस है, रेड चिली सॉस है, नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट है और कुछ कटी हुई बारीक सब्जियाँ जैसे कि गाजर है, शिमला मिर्च है, टमाटर है, प्याज है और कुछ धनिया पत्ती है। अब सबसे पहले मैं डोसे के बैटर में नमक डाल रही हूँ। नमक डाल के मिक्स कर रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा पानी भी डालूँगी क्योंकि ये थोड़ा सा थिक है। पानी डाल के इसका कंसिस्टेंसी मैं परफेक्ट करूँगी। अब डोसे का बैटर परफेक्ट है। अब मैं रखूँगी तवा। मैंने गैस ऑन कर दिया है। गैस ऑन करके तवा रखा है। जैसे ही तवा गर्म हो गया, मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा पानी छिड़क के टिश्यू पेपर से क्लीन किया। पानी छिड़कने से तवे का टेम्परेचर नॉर्मल हो जाता है। अब मैं डाल रही हूँ इसके ऊपर डोसे का बैटर। इसका डोसा थोड़ा सा मोटा रहना है नॉर्मल डोसे के कंपैरिजन में, क्योंकि इसी के ऊपर हम लोग सारे वेजिटेबल्स डालेंगे, सॉस डालेंगे और इसको हम लोग पकाएंगे। तो डोसा थोड़ा सा मोटा रहना चाहिए, पतला रहेगा तो जल जाएगा। गया मैंने उसके ऊपर डाला है बटर। बटर डाल के मैं बारी बारी से सारे वेजिटेबल डालूंगी। पहले मैंने प्याज डाला है, गाजर डाला है, शिमला मिर्च डाला है, टमाटो डाला है, धनिया पत्ती। धनिया पत्ती डाल के अब मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ सॉसेस। पहले ये रेड चिली सॉस है, फिर मैं डालूँगी टमाटो सॉस, फिर उसके बाद मैं डालूँगी कोकोनट चटनी। सारी चीज़ों के डाल के फिर उसके बाद मैं डालूँगी बॉयल वेजिटेबल। ये पाव भाजी अपने आप में ही बहुत टेस्टी रहता है। इसके साथ ना सांभर की आवश्यकता है ना चटनी की, क्योंकि ये थोड़ा सा इसमें हम लोग पाव भाजी डाल रहे हैं तो उसका टेस्ट भी रहता है, पाव भाजी का टेस्ट रहता है, तो हमें चटनी या सांभर की आवश्यकता नहीं है। बस आप नॉर्मली इसको ऐसे ही खा सकते हैं। उसके बाद मैंने बॉयल वेजिटेबल डाला। बॉयल वेजिटेबल में मैंने डाला उबला हुआ आलू, बंदा गोभी और मटर। आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग इसमें सब्जियां ऐड भी कर सकते हैं, स्किप भी कर सकते हैं। अब मैंने थोड़ा सा और बटर डाला। ये होममेड बटर है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो मैं discription box में दे दूँगी, वरना मार्केट का भी यूज़ कर सकते हैं। अब उसके बाद मैंने इसमें डाला है नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैं सारी चीज़ों को इवनली अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करके अब मैं इसमें डालने वाली हूँ पाव भाजी मसाला। पाव भाजी मसाला यहाँ पे मैंने हाफ स्पून यूज़ किया है। पाव भाजी मसाला डाल के हमको एकदम अच्छे से मिक्स करना है। अगर आपके पास पोटैटो मैशर है तो आप सारे वेजिटेबल को एकदम अच्छे से मैश करना। अभी मैंने इसको अच्छे से मिक्स किया है, मिक्स हो गया है। और यहाँ पे हमें गैस का फ्लेम स्लो रखना है, हाई रखेंगे तो डोसा जल जाएगा। अभी मैंने मिक्स कर दिया है। अब मैं इसको ये मैशर से अच्छे से मैश कर रही हूँ। यहाँ पे आप स्पून भी यूज़ कर सकते हो। ये एकदम इवनली अच्छे से मैश करना है, वैसे ही जैसे कि हम लोग पाव भाजी को करते हैं। ये जैसे मैश हो जाएगा उसके बाद हमारा डोसा बन के रेडी हो जाएगा। इसको आप लेफ्ट ओवर पाव भाजी से भी बना सकते हैं या लेफ्ट ओवर Dosa Batter से भी बना सकते हैं। आ, अगर आपके पास पाव भाजी बना हुआ है और डोसा बैटर रेडी है तो ये विद इन फाइव मिनट में बन जाएगा। बस पाव भाजी डोसा बन के रेडी है। अब मैं इसके ऊपर डालूंगी धनिया पत्ती। धनिया पत्ती डाल के मैं इसको गार्निश करूँगी। देन आफ्टर मैं इसको तवे से निकाल के सर्व करूँगी। धनिया पत्ती डाल के मैं सारी भाजी को एक साइड करूँगी ताकि मुझे फोल्ड करने में ईजी हो। थोड़ा सा साइड किया, अब मैं इसको सर्व कर रही हूँ चटनी और सांभर के साथ। आप बिना चटनी या सांभर के साथ ऐसे भी खा सकते हो, ये बहुत टेस्टी लगता है। अब ये पाव भाजी डोसा बन के रेडी है। आप इसे बनाइए, ट्राई करिए और बताइए आपको कैसा लगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ में बेल आइकन क्लिक करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.